कोरोना की इतनी बड़ी महामारी आई पूरी दुनिया की व्यवस्ताएं चर्मरा गई ठप पड़ गई भारत के गरीब तबके के लिए दलीत आदिवासी के लिए कि हर कोई आशंका जता रहा था कहा जा रहा था कि सौ साल बाद इतनी बड़ी आपदाई है समाज का ये तबका कैसे रह पाएगा लेकि तब मैंने ये ताय किया कि चाहे जो हो जाएं मैं मेरे गरीब भाई बहन को खाली पेट सोने नहीं दूंगा दोस्तों मैं भली भाती जानता हूँ कि भूखे रहने की तकलीब क्या होती है मैं जानता हूँ कि गरीब का स्वाबिमान क्या होता है मैं तो आपके ही परिवार का सदज से हूँ आपका सुखदुख समझना मुझे किताबे नहीं दूननी पड़ती इसलिए ही हमने प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना शुरू की असी करोड से ज़्यादा लोगों को मुप्त रासन सुनुशित किया और आज देखिए हमारे इन प्रयासों की तारीब पूरी दुनिया में हो रही है साथ क्यों आज देश गरीब कल्यान की जितनी भी बड़ी योजना एक चला रहा है उसका सबसे बड़ा लाप बलीत पिछडा आदिवासी समाज को ही हो रहा है आप सब अच्छे से जानते हैं पहले की सरकारों के सबाएं जो योजना आती थी वो चुनावी मौसम के हिसाब से आती थी लेकिन हमारी सोच है कि जीवन के हर पड़ाव पर देश दलीत वंचीत पिछडे आदिवासी महिलाएं इन सब के साथ खड़ा हो हम उनकी आशाओं आकांख्षाओं को सहारा दें इसलिए आज देश इनकी विरासत को भी गर्व के साथ सहज रहा है बनारस में संत्र अविदाज जी की जन्मस्थली पर मंदिर का संदरी करण किया गया मुझे खुद उस कारकम में जाने का सहुपा के मिला यहां बोपार के गोविनपुरा में जो ग्लोबल स्कील पार्क बन रहा है उसका नाम भी संत्र अविदाज के नाम पर रखा गया है बाबा साब के जीवन से जुड़े प्रमुक स्थानों को भी पंच तिर्ष के रुप में विक्सित करने का जिम्मा हमने उठाया है इसी तरह आज देश के कई राज्यों में जन जातिय समाच के गवरव शाली इत्यास को अमर करने के लिए मिज्यम मन रहें बगवान बिर्शा मुंडा के जन्मदिन को देश से ले जन जातिय गवरव दिवस के रुप में मनाने की परंपरा शुरू की है मद्य प्रदेश में भी हबीब गंज रेल्वे स्टेशन का नाम गौन समाच की रानी कमलापति के नाम पर रखा गया है पाताल पानी स्टेशन का नाम तंट्या मामा के नाम पर किया है आज पहली बार देश पर दलीद पिछड़ा और आदिवासी परंपरा को वो सम्मान मिल रहा है जिसके यह समाच के लोग हकदार थे हमें सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास के इसी संकल्प को लेकर आगे बढ़ना है मुझे बरोसा है देश की स्यात्रा में संत्र विदाज की सिक्षा है हम सब देश वाचों के एक जूट करती रहेगी हम साथ मिलकर बिनारु के भारत को विक्सित राष्ट बनाएंगे